दोस्त होकर भी सचिन के साथ ये क्या कर गए कामबली देखें क्या है इसकी हकीकत मास्टर ब्लास्टर सचिन तेंडूलकर और उनके बच्पन के दोस्त रहे विनोध कामबली के बीच रिष्टे तो काफी पहले सुदर गए थे इसके बाद हाल ही में ऐसा कुछ हुआ कि दोनों की दोस्ती को लेकर एक बार फिर खबरें बनने लगी है ये वाकिया मुंबई में खेली गई टी डटली के दोरान हुआ जब कामबली ने सचिन के पहर छू लिए सचिन इस लीग के ब्रांड एम बेस डर हैं और वे चीप गेस्ट के तौर पर इवेंट में मौजूद थे हाल ही में मुंबई टी डटली का फाइनल खेला गया जिसकी अवार्ड सेरेमनी के दोरान सचिन और कामबली के बीच की दोसी और उनके बीच का प्यार फिर नज़र आया फाइनल मैच में विनोध कामबली की टीम शिवाजी पार्क लायन्स को मुंबई नॉर्थ हिस्ट ने तीन रन से हरा दिया मैच के बाद हुई सेरेमनी में सुनील गावसकर प्लेयर्स और टीम वेमर्स को मेडल दे रहे थे इसी दोरान जब रनरफ टीम के मिंटर के रूप में विनोध कामबली मेडल लेने पहुँचे तो गावसकर ने खुद उन्हें मेडल पहनाने की बजाए सचिन उसे पकड़ा दिया और कहा कि आप ही अपने दोस्त को ये मेडल दे इस से पहले की सचिन मेडल पहना टे कामबली ने जुक कर उनके पैर छूने की कोशिश की अचानक हुई इस घटना से सचिन भी हैरान रह गए अलाकि उन्होंने तो रंथी कामबली को उपर उठाते हुए उन्हें गले लगा लिया और इसके बाद दोनोंने काफी देर एक दूसरे को गले लगाये रखा सचिन के कहने पर कोचिंग दे रहे कामबली विनोध कामबली ने हाल ही में अपनी क्रिकेटे के धमी शुरू की है जिसकी लाउंचिंग के मौके पर उन्होंने बताया था कि ये काम उन्होंने अपने दोस्त सचिन तेंडूल कर के कहने पर ही शुरू किया है कामबली के मताबिक सचिन को पता है कि मुझे क्रिकेट से कितना प्यार है इसलिए उन्होंने मुझसे कोचिंग शुरू करते हुए एक बार फिर क्रिकेट फील्ड पर लोटने के लिए कहा यहां से शुरू हुआ था दोनों का विवाद इन दोनों के बीच रिष्टों खट टासकी शुरूआत साल 2009 में हुई थी जब टीवी रियलेटी शो सच्चा सामना में हिस्सा लेने पहुँचे कामबली ने कहा था कि उनके साथ टीम इंडिया में भेद भाव हुआ था कामबली ने आरोप लगाते हुए कहा था कि जब वो बुरे दोर से गुजर रहे थे तो सचिन को उनकी मदद नहीं की क्रिकेट से रिटायर रमेंट लेने के बाद जब सचिन ने अपने घर पर पार्टी दी थी तो उसमें कामबली को नहीं बुलाया था वहीं साल 2013 में अपनी फेयर वेल स्पीच में भी सचिन ने कामबली का जिक्र नहीं किया था इससे कामबली को काफी बुरा लगा था